हेलो बच्चों कैसे आप लो आज के लेक्चर में हम टेस्ट पपर डिस्कस करेंगे ऑन क्वाड़िक एक्विशन पर तो यह दुख एमसी की कोशन थे सेक्शन एथा इस्टुडेंट तो यह सेक्शन एमसी कोशन दे रखे थे तो देखो एके करके हम सॉल्व करते हैं तो किया एक क्यों की वेलू माइनस टु देर हमें बताना है कौम सी क्वाड़िक एक्वेशन होगी तो सिंपल सी बात है इस्टुडेंट इसमें क्या करना है एक स्क्वार माइनस पी एक्स प्लस क्यू दे रखा लागत सबकी वेलु पूट कर लें बहुत असान एक उच्छ है अब दू जी ओ तो फाइनली अब आरा यहां से आजाएगा तो कौम सा बी ओप्सन करेक्ट्री स्टुडेंट एक स्कॉर माइनस एस माइनस टू ठीक है बी ओप्सन करेक्ट है आई इस समझ में आ गया तो यह तो बहुत अच्छे साही कर चुके है अब लिए उसको कुछ हा मततब 2 कौंस कौँट्री की क्विष्ट्री का रोर्स होगा मततब 2 की वैटाइट कर साथ इकाल एक राइंट शाइड आना चाहिए स्टुडेंट इक फोट्री का इस इसका मतलब इकवुखः टू जीरो होगा स्टुडेंट तो क्या बने विचा पूटकर लिखना पढ़े तो यह क्या देगा, 4 plus 5, 9 minus 8 equal to 0, मता 1 equal to 0, यह नहीं है, क्योंकि 1 0 का equal नहीं होता है, student, clear, यह 9 हो गया, 9 minus 8, यह नहीं है, पहरा इक्वेसर तो हो गई नहीं, ठीक है, आप देखो, इसके लिए नेखते है, 2 का square, 3 into 2 minus 12 equal to 0, यह क्या देगा, हमें 4 देगा, और यह plus 6 minus 12 equal to 0, यह कितना मिलेगा, 10 हो जाएगा, 6 plus 4, 10, 10 minus 12 equal to 0, यह क्या, minus 2 equal to 0, मतार यह नहीं होगा, minus 2 0 को equal होता ही है, left hand side equal to right hand side नहीं है, मताब left hand side not equal to right hand side यह, यहां प्या था, left hand side not equal to right hand side यह, clear है, तो ये भी नहीं होगा अब यहापने ये वाला देख देते हैं अगर टू कुट करो 2 का स्क्वाइर माइनस 7 इंटू 2 प्लस 6 इकोल टू 0 तो ये कितना होगा देखो इस्ट्नट 2 का स्क्वाइर है 2 इंटू 2 का स्क्वाइर मत्थब 4 तीक है माइनस 7 इंटू 2 14 हो जायेगा प्लस 6 इकोल टू 0 एक क्या होсяगा 8 माइनस 14 प्लस 6 इकोल टू 0 8 प्लस 6 कितना होगा 14 होगा ये फ्लूरेट माइनस 14 इकोल टू 0 तो 0 इकोल टू 0 देखो यहांपर लेफ हैंसार इकोल ड़ाइट है इसका मतब यह हमारा C option करेक्ट है student, तो जो 2 होगा, वो हमारा 2x square minus 7x plus 6 का roots होगा, क्यों? क्योंकि हमें 2 की well input करने पर left hand side equal to right hand side आ रहा, ठीक है यहाँ पर input करके देख सकते हैं, अगर मामने यही option यहाँ पर होता तो पूट करना ही पड़ता, तो देखो 3, 2 का square minus 6 into 2, minus 2 equal to 0, तो यह किता हो जागे student, 3, 2 का square 4 होगा, और यह minus 12 minus 14 equal to 0, sorry, यह minus 2 होगा, clear restaurant, 12 minus 14 equal to 0, तो यह 12 होगया, और minus 14, 12 minus 2 minus 14, तो minus 2 0, यह भी नहीं होगा, क्योंकि left hand side not equal to right hand side आ रहा है, इतनी बास समझे तो हमारा option कौन सा करेक्ट है, C option करेक्ट है student, I think सब बच्चों को समझ में आ गया, कैसे solve करना है, तो देखो student next order कर लेते हैं, I think यह भी बहुत बच्चे solve कर लिया होंगे, next order कर पहला कर लेते है student, कि इसको मेटा दे रहा है, बहुत असाने student, कुछ है नहीं इसमें, ठीके, बस practice करेंगे, practice करेंगे, सब कुछ हो जाएगा, mathematics all about practice, जितना practice उतना math में perfect बने पढ़ेंगे आप, और देखो next, which of the following is not a quadratic equation, ता मैं आपको यहाँ पर select करके बताना है, कौन सा quadratic equation होगा, कौन सा नहीं होगा, तो सब solve करके देखना पड़ेगा student, ठीके, तो यहाँ तो देखो पहरा solve करके देख लेते हैं, A, तो देखो इसको expand करेंगे, identity, x square minus 2x plus 1, and now direct around, 4x square minus 2x plus 1, क्यAK कि तो यह क्या हो जाएगा student, 2 यहाँ स्टूरा देखो, इसको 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 से o multiply करेंगे 2x का e square, फिर इसको इसको से o multiply करेंगे 4x, और फिर इसको स्को से o dollar पिरको इसको इदर लेकिया हो तो आपको इसको इसको ही धाल लेकिया हो यह होगा एत्तब Bennett मढ़ एक्राइब करें Si2seny एक आ Community Defendant 4x² से 2x² गया तब 2x² देगा यह क्या माइनस 2x था प्लस 4x है तब 2x आएगा और यह देखो माइक प्लस 1 है माइनस 1 तो ही आ जाएगा तो यह क्या एक क्वाद्रेटिक इक्वेशन तो होगा ठीके हमें बता ना सब्सक्राइब इसको इसको इधर लेक्या प्लस 5 इसको इधर लेक्या है प्लस x का इसक्वाइर हो जाएगा और यह फिर एक्वेशन इसको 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 आंईगा डिकिनला वह एक्या श्माट आएग्या 100 क्वाद्रेटिक अंच्वाद्रेट ुर्या और applis प्ल Probार्डेटीलत्रेय। यह हैं कि यह भी क्वाद्रेटि मत्वर्प्वी ऑप्षन करते हैं हमें बताना है कौन सा नहीं होगा वह बताना है इस्ट्वर्ण तो आएको यह वाला भी कर देखो इसको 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 मिदा दे अएक बच्वों को समझ में आ रहे हो तो देखो C वाला पहले कर लो C वाला option करेंगे C C वेकार देखो minus root 2x plus root 3 का स्कायर and 3x स्कायर minus 5x ठीके? इसको आंक simplify कर ले इस्पुरेंट तो देखो identity यूज कर लो minus root 2x का स्कायर plus 2 time a into b होता है 2 time a कितना माने पास minus root 2x into root 3 है plus root 3 का स्कायर यह identity हमने लिखा a plus b का whole स्कायर a का स्कायर plus 2ab plus b का स्कायर और यह क्या है माने पास 3x स्कायर minus 5x clear एस्पुरेंट अब यह वो minus root 2x का स्कायर तो क्या देगा? 2x का स्कायर root 2 का स्कायर क्या होगा? 2 होगा x का x x का square होगा और यह minus का plus हो जाएगा ठीक है इसे और यहां पर का मिलेगा हमें देखो 2 है यह आजाएगा आपका minus में आजाएगा 2 under root 2 into 6 हो जाएगा ठीक है तो कि root 2 and root 3, root 2 into root 3 को कहा लेख सकते है इसे 2 times root 2 into root 3 x और यह क्या होगा 3 लोगा 3x का square minus 5x ठीक है ये आप यागा है तुमारा 2X का square और ये का 2 x 2 x 3 इसको एक ही root में लिख सकते है प्लास 3, 3X का square मायनस 5X अब क्या काम करेंगे इसको सिम्प्रिबेख़aldo 2x का square, minus 2 root 6x, plus 3, 3x का square, minus 5x, x, एक कांकारिकों सबको उधर ले, right-hand side लेके चलेंगे, तो यह 0, 3x का square, minus 5x, इसको मिदा लेके, तो minus हो जाएगा, देखो, negative हो जाएगा, student, minus plus कर जाएगा, student, यह क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, 2 root 6x, और यह minus 3, हो गाए, student, तो देखो, हमने इसको तो ऐसी रिख लिए था, 3x square, minus 5x, अब क्या काम करेंगे, इसको हमने क्या, कि अपुरे को, right-hand side में करवट किया, तो यह minus हो जाएगा, minus था, यह plus हो गया, यह minus हो जाएगा, और इसको simplify कर लेंगे, तो क्या जाएगा, student, देखो, 3x square है, minus 2x square, क्या दे plus 2 root 6, x, x को बाहर निकालो, 5 plus 2 root 6, यह x हो जाएगा, कि इतनी बाहर समझगा है, इसको और इसको simplify कर रहे है, तो इसको simplify करेंगे, तो यह आएगा, क्योंकि अब यह जो को, इसमें addition perform नहीं हो पाएगा, क्यों, क्योंकि यह तुमारा rational का हो यह, कि rational है, rational और इसमेंट का, हम addition इसमेंट कर नहीं पाएगे, तो यह क्या हो जाएगा, आपका, minus 5 plus 2 root 6, x हो जाएगा, ठीके, मतलब यह पूरे b की value आजाएगे, यह student, ठीके, बागी क्या बचा, यह complete बचुगा रहे है, इसको combine कर लिए, इन दोनों combine क्या, क्या बचा, minus 3 बचा, तो फालिए हम क्या हो, ब ऐसे b option correct कर सकते हैं, वैसे एक बाद solve करके देख लिए यह student, यह आपका सही है या नही है, एक बाद हम solve करके देख लिए है, तो यह तो समझ में आ गया, c तक तो हमारा option incorrect है, सही रही है, अब यह वाला भी देख लिए है student, अब देखो यहाँ को भी identity use कर लेंगे, a plus b का whole square अब क्या होगा, x की power 4 plus 2 time x का square, मतब 2 time a into b 2x plus 2x का square, इती बाद समझ में आ रही है, clear है, a का square, मतब a x का square करते हैं, x की power 4 हो जाएगा, 2 time a into b plus 2x का square, equal to क्या होगा, x की power 4 plus 3 plus 4x का square, clear restaurant, अब क्या हो जाएगा, x की power 4, और यह क्या हो जाएगा तुमारा, 2 into 2, 4 हो जाएगा student, x का square into x, x की power q होगा, होगा student, clear है, देखो, 2 into 2, 4 हो जाएगा, x का square x, x की power 3, और यह किता हो जाएगा, 4x का square होगा student, clear है, आएगा समझ में, फिर next क्या आएगा, आपका x की power 4, plus 3, 4x X2 Clear restaurant आया गा समझ में अब क्या cancel हो रहा, X की पावर 4X की पावर 4 cancel हो जाएगा अब यह 4X का इस्वार 4X का इस्वार भी cancel हो गया, 4X3 एकॉल तो 3 बच जाता, 4X3 की माइनस 3 पावर तो 0 अब यह quadratic मतलब यह जो equation इसकी highest पावर क्या है 2 है, तो यह quadratic नहीं है क्या है ये cubic है अगर degree की हिसाब से देखा जाए तो variable की power क्या है तो इसी ये क्या है cubic है तो हमारा d option correct है student क्यों क्यों क्योंकि ये quadratic नहीं आ रहा clear है student आई बस समझें I think सब बच्चों को समझ क्या रहा तेख माद मादस प्लस ही बहुत गलती होती होती तो आप ध्यान से solve करिए गया student माइनस प्लस की गड़वड़ी नहीं होनी चीए अगर माइनस प्लस की भी गड़वड़ी हो गई तो question पूरा गलत हो जाए clear है I think सब बच्चों को समझ में आ गया तो देखो next question देख लेते हैं बाकी के रिमनिन जो question पच्चे हो ये student तो देखो बच्चों ये आपका next questions है 4,5 and 6 है तो देखो ये भी आपके M.C.Q. question तही student तो देखो ये बाला question करने हो तो पहले 6 बाला करने हो उसके बाद आगे होने करेंगे यह वो लटाए x equal to minus 1 by 2 is a solution of the quadratic equation then find the value of k तो इतनी बाद समझ्या है कि solution है इसका तो यह क्या 3x का i square plus 2kx minus 3 equal to 0 तो हम क्या करेंगे x के जबकर फ्राप फूट करेंगे minus 1 फूट करेंगे तो 3 minus 1 by 2 का whole square plus 2k minus 1 by 2 minus 3 equal to 0 इतनी बाद समझ्या आरे इसक्राट clear है तब यह क्या हो जाएगा 3 इन्टू यह कितना हो जाएगा इसक्राट 1 by 4 हो जाएगा क्योंकि minus 1 by 2 minus 1 by 2 minus 1 by 2 minus minus plus हो गया 1 और यह 4 हो गया clear इसक्राट आई बाद समझ्या और यह कितना हो जाएगा इसक्राट 2 देखो यह cancel हो जाएगा, तो minus k बचाएगा, clear, minus 3 equal to 0 कितनी पास समझ में है रिप्रेंट, यह तो cancel होगे है पुछी तरसे, क्या बचाएगा, minus k बचाएगा, अब क्या यह हो, remaining बचाएगा, 3 by 4, ठीके, 3 by 4 minus k minus 3 equal to 0 एक काम करेंगा, constant time को इदा दे किया हो, तो इसको इदा दे किया आजगा, कोई दीकर नी, क्योंकि minus k है, तो right hand side लेके जाएगा, तो क्या देगा, plus k बचाएगा, तो 3 by 4 minus 3 equal to k, lcm कितना हो जाएगा, 4, तो क्या हो जाएगा, 3, अब यह कितना देगा आपको, अब इसके denominator में क्या होँआ है, इसको इसको इससे divide करेंगे, तो क्या देगा, 4 देगा, 4 into 3, 12 हो गया, equal to k, तो क्या आएगा, minus 9 by 4, तो k, k की value कितनी है, final, minus 9 by 4 आ रही है, तो a option correct है, student, option a क्या है, correct है, I think सब बच्चों को समझने आ गया होगा, कैसे solve करना है, ठीक है, student, next वारा देखो, question देख लेते है, next, ठीक है, fifth वारा देखते है, student, इसको मिटा दे, जो बच्चे note करना चाहते है, note कर सकते है, यह MC की question था, ऐसे ही paper में, board की paper में, ऐसे ही question अब next वारा देखो, क्या है, इसमें दे रखा है, the quadratic equation 9x square 6px plus 4 equal to 0 has, बहुत roots are equal, इसका मतली यह देखो, पहले हमें, पी की value दिका देखा देखा देखेगी, then roots निकालना पड़ेगा, क्योंकि यह दोनो roots दे रखा है, student, तो देखो, कैसे solve करेंगे, यहाँ पर दे रखा, जब दोनो roots equal होते है, तो उसकी एक condition होती है, student, condition क्या होती है, देखेए, आपर d equal to 0 होता है, तो d क्या होता है, discriminant होता है, student, d की value जो होगी, b square minus 4ac equal to 0 होता है, तो यह quadratic last exercise में है, तो discriminant, d for क्या होता है, discriminant होता है, where d equal to b square minus 4ac, और d equal to 0 कब होता है, if both roots are equal, अगर दोनों roots अगर equal होंगे, तो d equal to 0 होता है, तब यहाँ पर देखो, student, हमारे पास 9x square plus 6px plus 4, अगर हम इसको compare करते हैं, compare with, compare with ax square bx plus c, अब देखो, a की value कितनी हो जाएग, student, 9 होगी, b की value कितनी हो जाएग, student, b कितना होगा, 6p हो जाएगा, and c की value कितनी हो जाएगी, 4 हो जाएगा, इतनी का समझगा है, student, clear है, a हमारा 9 होगा, b हमारा 6p होगा, x के साथ जो भी होता हो, वो b का काम करेगा, और c क अब हम पुल कर ले, b का square, b कितना है, 6p का square, minus 4, a कितना हो, student, 9 है, c कितना हमारे पास, 4 है, equal to 0, तो यह कितना देखा, 36p का square, और यह 36 into 4 होगा, ठीके, 4 into 9, 36 होगा, 36, 5 हो जाए, student, p square minus 4, equal to 0, तो देखो, यहाँ पार, student, p square equal to 4, तो p equal to कितना हो जाएगा, plus minus 2 हो जाए, student, तो p की 2 value आ रही है, ठीके, p की 2 value आ रही है, when, p equal to 2, ठीके, and p equal to, when p equal to minus 2, दोनों पाहम equation निकाल लेगे, तो दोनों पे equation निकालेगे, तो, देखो, p equal to 2, को तो करो कितना, कौन सी equation आएगा, 9x square, plus 6px, plus 4 आएगा, इतनी बास समाझ में हो जाए, तो अब ही आपार, देख plus 6 into 2, x plus 4 equal to 0, ठीके, 9x square, plus 12x, plus 4 equal to 0, इतनी बास समझ में है, इतनी बास समझ में हो जाए, एक quadratic equation ये बन जाएगी, 9x square, plus 12x, plus 4, ठीके, अगर मालो, p की value, minus 2, पुट करते हो, तो, क्या रहेगा, 9x square, plus 6, p की जाएगा, minus 2, पुट करेंगे, इतनी, minus 2, x plus 4 equal to 0, ठीके, 9x square, minus 12x, plus 4 equal to 0, ये हमारी, दो, क्वाड्रेटिक की पिसन आएगी, तो हम क्या करें, रूट्स फांड आउट करने, क्योंकि वे रूट्स थी बताना, इतनी, तोड़ा सा lengthy question था, कोई दीकत नहीं, लेकिन, प्रैक्टिस तो करना आई पड़ेगा, इतनी, क्योंकि बोर्ड का पेपर देना आपको, तो पूरी तरह से तयार रहना है आपको, ठीके, इतनी, तो देखो, इसको, क्वाड्रेटिक इतनी को फेक्राइज करो, 9x square, plus 12x, plus 4 equal to 0, तो देखो, इसको फेक्राइज करेंगे, तो देखो, 9 into 4, ठीके, 3 into 3 into 2 into 2, तो 6 and इतनी, यह होगे 6 और यह भी होगे 6, तो 6 plus 6 क्या होंदा है, 12x देता है, तो फेक्राइज कर लिया, तो 9x square, plus 6x, plus 6x, plus 4 equal to 0, तो यहां से क्या मिल जाएगे, इतनी, यहां से में क्या मिल जाएगे, 3x बहाट ही कालो, क्या मिल गया, 3x, plus 2 मिल गया, इसको multiply क 6x मिल जाएगा, यहां संक्या बार भी होगे 2, तो 3x plus 2 मिल गया, ईतनी बार समझे, यह क्या हो गया, 3x plus 2 बाहर आ गया, and 3x plus 2 equal to 0, तो फाली हमारे पास, 3x plus 2 equal to 0, and 3x plus 2 equal to 0, तो फाली हमारे पास क्या मिल गया, माइनस 2 x equal to minus 2 by 3 मिलेगा यहां से भी क्या मिलेगा minus 2 x equal to minus 2 by 3 मिलेगा यहां समझ में है तो x के वालू minus 2 by 3 मिलेगा clear student आई बास समझ में अब हम देखो यहां सम्क देखोएंगे तो इस्ते आपने क्या निकाला minus 2 by 3 मिला और इस्ते भी तो factorize करके देखेंगे student इसको factorize करके देखो तो क्या मिलता है तो यहां इधर मैं solve कर देता हूं student इधर यहां आप मैं solve कर देता हूं आपको देखो student तो क्या हमारे पास 9 x square minus 12 x plus 4 equal to 0 तो क्या हमारे पास इसको factor आए तो 6 and 6 है तो हम क्या कर सकते है 9 x square minus 6 x minus 6 x plus 4 equal to 0 यहां सब क्या बार निका चक्ते हैं 3x बार निकालो तो क्या देगा 3x minus 2 आएगा ऐङ गा है इस ग्या यह क्या बार निकालेंगे ? लिआञ है यहां में legendary 3x बार निकालो कि यहाँ मेरा आंगा अट बंच अठीक समस्क्राइल हैpress इसको मटिप्लाई करो टेखो इसको늦पलाई करो minorities 6- देखो इसको इससर मटिपलाई करो दो चाहिए अब इसको बहुत ही का सकते हैं इसको 3x-2 and 3x-2 equal to 0 finally we will get 3x-2 equal to 0 and 3x-2 equal to 0 तो 3x equal to कितना आगया 2 and x equal to 2 by 3 finally हमारे पसा आए इस्टोरेंट and 3x equal to 2, x equal to 2 by 3 आगया clear इस्टोरेंट तो finally हमारे पस x किया लिए क्या आ रिए 2 by 3 and एक आ रिए minus 2 by 3 तो दोनों को कब देखो यह क्या है रहा, माइनस 2 by 3 आ रहा, और यहाँ से 2 by 3 आए तो finally हम ख़ाइन दोनों को क्या क्या है, यह तो क्या है रहा, प्लस-2 by 3, ठीक है तो दोन को यहाँ से माना plus आ रहा माना minus आ रहा, तो finally we will get प्लस माइनस 2 भाई 3 तो देखो option A correct है student, option A क्या हमरा correct option है, ठीक है, plus minus 2 भाई 3 आ रहा, क्यों, क्यों इधर से plus मिलगा, इधर से minus मिलगा, इतनी मैं समझ में आरे student clear है, तो A option हमरा correct है, तो student जो note करना चाहते है, note कर सकते है, I think सब बच्चों को समझने आ गया हो कि solve कैसे करना ह ठीक student clear है, तो देखो next लोड़ा को समय कर देता हूँ, next इस्टो अटा देते हैं, तो next लोड़ा देखो student क्या करना है, इसको, अभी हम देखोल इसके roots बता रहा है, बहुत असाने student कुछ है लिए, तो इसके roots बता देंगे हम, क्या हो जाएगा, x square minus 3x equal to 0, x bar भी करना है, x minus 3 equal to 0, x equal to 0 and x minus 3 equal to 0, x equal to 0 and x equal to 3 आगया, तो दो roots आजाएगे, 0 and 3, अब इसको रीचे करना है, तो रीचे कर सकते है, x के लिए 0 put करो, 0 put करेंगे, तो left hand side equal to right hand side आ रहा है, तो c option इसका correct है student, I think some बचों को समझी में आगया, कैसे solve करना है student, clear है student, I think some बचों clear है, चार तो next वोड़े भी question देख लेते है student, तो देखो student, आपका ये section B का, first question है, question 7, तो देखो इस question को दो तरीके से कर सकते है student, देर का x equal to 2 by 3 and x equal to minus 3 are the root of the quadratic equation, this one quadratic equation हमारे पास, टेके, then find the value of a and b, ऐसे भी question आपके specific बोड़े पूचे जाते है student, तो आपको पता है, देखो, x equal to 2 by 3 है and x equal to minus 3 है, तो ये alpha का का काम कर रहा है student, alpha का काम कर रहा, और ये क्या काम कर रहा, बीटा का काम कर रहा, आए बस समझ में, तो alpha and beta का काम कर रहा, तो हमें, आपको हमने हमने इस polynomial में बताया था, sum of 0 and product of 0, तो वहाँ से भी solve कर सकते है student, clear है, तो वैसे भी solve कर सकते हैं, और दूसरा भी तरीका है, तो पहले ये वाला तरीका देख देख लिए student, तो क्या काम करना है, कि अभी आपको देखो, sum of 0, sum of 0 क्या होता है, alpha plus beta, क्या होता है, minus b by a, b क्या होता है, coefficient of x, divided by a क्या होता है, coefficient of x का square, तो alpha कितना हमारे पास है student, alpha हमारे पास 2 है, 2 by 3 and beta क्या है, minus 3 है, तो पुट कर लेंगे value, तो पहले हम यहां से a, b, c की value निकार लेंगे, तो a हमारे पास क्या होता है student, तो देखो यहां पर a simple ऐसे दिक्राता है, एक काम करोगे, तो हम ऐसे लिख लेंगे, a, x का square, b, x, plus c, क्यों हमने ऐसा किया, क्योंकि यहां पर a, b, c है, तो आप compare नहीं कर भाएंगे, तो b की value क्या होगी student, b क्या clicking क्या होगी है आपका 7 होगी ठीक है C की वेलू क्या होगी C की वेलू B होगी and A की वेलू क्या होगी student A की वेलू क्या होगी A की वेलू कितनी होगी A होगी इतनी बाइस समाझने है ठीक है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा यहां पर हो जाएगा minus minus by a clear reference यही होता है sum आप 0 क्या होता है coefficient of x minus को coefficient of x divided by coefficient of x का इस्वार यही होता है यहां पर क्या मनें बड़ा capital b माला है divided by capital a आई पर समझने तो अब हम इसकी value नित रहें कि यहां पर alpha कितना हमारे पास student alpha हमारे पास 2 by 3 है clear beta क्या है minus 3 है minus minus v कितना हमारे पास v कितना दिख रहा है 7 दिख रहा a हम यहां से रिकाव लेगे a कितना student a small है clear restaurant तो अब इस वाम solve कर लेगे तो क्या देगा यहां पर L7 ने त्री 2 तो यहां जाएगा 2 और इसके निचे क्या है 1 में तो यह क्या हो जाएगा हमारा student तो इसको इसे डिवादे कर गोत्त ही minus 9 हो जाएगा minus 7 by a हो जाएगा clear restaurant तो यह क्या देगा हमे minus 7 by 3 देगा clear है और यह minus 7 by a होगा यहां से हम find out कर लेगा तो यह क्या मिल गया तो यह क्या मिल गया तो देखो 7 से 7 cancel out हो जाएगा minus से minus cancel out हो जाएगा तो 1 by 3 equal to 1 by a finally हमारे पस a किता लेगा 3 आगया तो यह बहुत असान था अब क्या होता है product of 0 तो अब हमारे पस क्या होता है constant down constant down divided by coefficient of x2 alpha कितना हमारे पस 2 by 3 है beta कितना हमारे पस minus 3 है C कितना है c कि value क्या है b है a कितना हमारे पस a कि value कितनी है 3 है a कि value कि value a थी यह cancel हो जाएगा minus 2 देगा b a हमारे पस क्या से find out कि ए 3, find out कि ए, B equal कितना होगा, minus 2 into 3, तो finally हमारे पस कितना हो, minus 6 आ गया, तठीक है फ़्ञें, तो finally हमारे पस A कितना हो, A हमारे पस 3 हो गया, and B कि वेलु कितना होगा, student, minus 6 और ये हमारा final answer होगा, student, clear है, I think, सब बच्चों को समझ में आ गया, कैसे solve करना है, यह तो पहरा करेंगे, अगर मानों चोब बच्चे इस मेंथर से नहीं करना चाहें, दूसरे मेंथर से करना चाहते हैं, तो दूसरा मेंथर भी कर सकते हैं, एक काम करेंगे, जैसे x, x की value 2 by 3, इस equation में put करेंगे, a, x का square, x का square, 7x plus b, equal to 0, तो यहां पर आप put कर इसकी value, तो देखों, a, 2 by 3, plus 7, 2 by 3, plus b, equal to 0, तो यहां से हमारे एक equation आएक, linear equation in 2 variable, ठीके, यहां से, फिर क्या करेंगे, अब x की value का put करेंगे, minus 3, यहां पर put करेंगे, इसमें, तो क्या आजाएगा, a, minus 3 का square, plus 7, into minus 3, plus b, equal to 0, तो यहां से इस second equation आजाएगे, इन linear equation ही, 2 variable, तो solving equation 1 and 2, किसी भी method से solve कर सकते है, elimination method से solve कर सकते है, या elimination, या cross multiple equation method से करना है नहीं, क्योंकि आपका CVC बहुत delete कर चुगा है, इस साल के लिए, दूस्से लिए करना है, या substitution से कर सकते है, या elimination से परके, a और b निकारा जा सकता है, student, तो यह भी procedure अप्लाई कर सकते है, solve करना के लिए, लेकिन यह बहुत lengthy procedure हो जागा, student, तो I think आपके लिए procedure suitable होगा, student, ठीक है, student, I think सब बच्चों को समझ के आगे, टैसे solve करना है, next question देख लेते है, student, तो देखो बच्चों, इसको भी solve कर लेते है, यह आपका 8th online questions है, solve the quadratic equation, this one quadratic equation देखा, student, this one, ऐसी question है, मैंने solve करना है, student, क्या रखा है, 2x का square plus ax minus a का square equal to 0, तो इसको factorization method से solve करना है, student, तो यहाँ क्या है, 2 है, और C की वहले क्या है, a का square है, तो 2 into a into a, मतब 2a into a, अब तो इनको as I range करो, की हमारा क्या जाए, a जाए, मतब 2a मैंस a करेंगे, तो क्या है, a आएगा, बड़े आप x की वहना चाहिए, तो हम क्या लिख सकते है, 2ax minus ax, क्या देगा हमें, ax देगा, इतनी बस समझ में, इस student clear है, तो हमने इसको arrange करके यह लिख दिया, तो हम ax को क्या लिख सकते है, 2ax minus ax लिख सकते है, student, तो क्या बज़ाए, 2x का square plus 2ax minus ax minus a का square equal to 0, तो देख़ों, हम एमें में इस student को split कर दिया, तो अब यहां से क्या बाहर निकाल सकते है, student, 2x बाहर निकाल सकते है, तो क्या बज़ाए, अब यहां से minus a बाहर निकाला है, clear, student, अब यहां से minus a बाहर निकाला हो, तो क्या बज़ाए, x plus a यहां बभी आया, x plus यहां बभी है, x plus a बाहर निकाल गया, त 2x equal to a मतलब x equal to कितना है? a by 2 तो फाइन है मारा पास x की दो value आ गई कौन को सी इस्टोडेंट? x equal to minus 10 and x equal to a by 2 clear इस्टोडेंट? I think बहुत असंता इस्टोडेंट कुछ थारी अब देपर next आगे कर लेते हैं बहुत बच्चे कच चुके होंगे इसका अंसर बता चुके होंगे अब यहांपे देखो next next यह वहाँ कर लेते हैं तो यहांपे देखो student क्या दे रखा है? root 3 x का square minus 2 root 2 x minus 2 root 3 तो इसके लिए भी same procedure अप्लाई करना है student धवराना नहीं आपको तो देखो यहांपो क्या काम करेंगे? A QL कितनी है? root 3 है C कितना आपरे पास? 2 root 3 है तो इन दोलों की help से मिलिटर मिस प्रेट देखो कैसे करते हैं? क्या करेंगे? root 3 into 2 root 3 क्या मिलेगा student? root 3 root 3 कितना हो गया? 3 हो गया into 2 मतब 6 मिल गया तो 6 की जो root नहीं है तो मिलिटर रहा? root 2 आ रहा तो 2 को break किया जा सकता है 2 को क्या लिख सकते है? root 2 and root 2 लिखा जा सकता है तो क्या लिख सकते है? इसको 3 time root 2 into root 2 तो देखो 3 time में इससे root 2 minus करेगा तो minus 2 time root 2 मिलेगा तो मतलब हो फानली हो गया सकते है 3 time root 2 minus 1 time root 2 क्या मिलेगा? 2 time root 2 मिलेगा three time root two है minus one time root two minus करेगे तो two times root two मिल जाएगा बट यहां पो क्या है? minus two time root two है तो इसको में minus करना पड़ेगा और यह plus बनाना पड़ेगा तब जाके minus two time root two मिलेगा और यहां पर xb नहीं ऐ भी सका join कर दो student clear है तो हम भी क्या किया गिरेक कर दिया है? इसको क्या लिख लेंगे, यह लिख लेंगे, clear restaurant, तो क्या लेगा, root 3x का square minus 3 times root 2x plus root 2x minus 2 times root 3 equal to 0, clear restaurant, अब हम क्या बात लिखा लेंगे, यहां से, अब हम क्या काम करेंगे, देखो 3 को बे, क्योंकि यहांपर root 3 है, यहांपर 3 को break करना पड़ेगा, जो लो एक बे ब्रेक करके लिख लेंगे 3x square, एक फ्री को क्या लिख सकते है, root 3 into root 3 into root 2x plus root 2x minus 2 root 3 equal to 0, अब यहांपर देखोotti student, अब यहां से हम क्या बात लिखा सकते हैं, root 3x बात लिखा सकते है, root 3x, तो क्या मिलेगा, यहांपर x बन जाएगा, देखो, root 3 और x बात लिखार तो यहां पर क्या रज़ गया रूट 3 & 2 रूट 2 रचा इतनी बाद समझें अब मुटिप्लाई करोगा यह मिल जाएगा इसको इससे मुटिप्लाई करोगा यह मिल जाएगा तो यहां पर तू को भी ब्रेक करना पड़ेगा आपको यहां से बाहर निकालेगे तो यहां पर रूट 2 यहां पर निकालेगे clear student, आए बस समझे है, इसको और simplify कर रहते है, इसको ऐसे रहने दो, root 3x, x minus, root 3, root 2, क्या वहलगा, एक ही root में लिख सकते हैं, clear student, फिर इसको आभी ऐसे हिए बिरा ने दो, तो क्या रिख सकते है, x- ये क्या रिख सकते है, 2 into 3 रिख सकते हैं, अंडर root के एक ही root के अलदर रिख सकते हैं, इसको अटाविक दे इस्टूनेंट, इसकी जभूरत में ही अभी होने, खीक है, I think सबचों को समझ में आ रहा था, ये फानली क्या देगा, root 3x, और ये क्या करें, x-root 6, यहांपर क्या लज़िए, 3x, root 3x बतिए, plus root 2 equal to 0, इतनी बास मज़ने आ रहे हैं, clear है, तो एक काम करेंगे, अब दोनों के equate करें, x-root 6 equal to 0, and root 3x plus root 2 equal to 0, इतनी बास मज़ने रहे हैं, तो अब क्या काम किसको अड़े थे, अब यहांपर देखो, इसको क्या काम करेंगे, देखो, आप minus plus की ध्यान देना, गरद नहीं होना चाहिए, अब क्या हो जाए, x-root 6 equal to 0, x equal to कितना आगे, root 6 आगे, final answer, clear है, फिर अब यहांपर भी कर लगे, root 3x plus root 2 equal to 0 है, तो एक क्या मिलेगा, root 3x equal to minus root 2, x equal to कितना आगे, minus root root 2 divided by root 3 हा गया, इतनी बास हम लगा है, तो यह दो root सा जाएंगे, clear है, x equal to 6 root 6, and x equal to minus root 2 divided by root 3 हो जाएगा, clear है, student, कोई भी minus plus को कर बड़ी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो पूरा question गलत हो जाएगा, तो इतना हो गया, तो student, आज के लिए इतना ही ना रहते हैंगे, बाखी का जो लिमेनी section C और जो D बचा हुआ, उसको हम आरने वाले वीडियो लेक्षर में बात करेंगे, नहीं तो वीडियो लंगी हो जाएगे, student, ठीक है, student, तो आज के लिए इतना ही, आरने वाले वीडि